हेलो एंड वेलकम. मैं एक बात बताऊं आपको, अगर आपको क्लाउड एक्सपर्ट बनना है तो aws सीखना पड़ेगा, क्योंकि ये नंबर वन है। अब अगर आपको aws सीखना है तो प्लीज़ आप शॉर्टकट तरीके से मत सीखिएगा। ऐसे मत सीखिएगा कि भाई सिर्फ आपको एग्जाम देना है, क्योंकि शॉर्टकट से आप एग्जाम हंड्रेड परसेंट दे सकते हो, पर फिर इंटरव्यू पास नहीं कर पाओगे। और अगर शायद इंटरव्यू भी पास कर दोगे तो जब रियल वर्ल्ड में कोई प्रोजेक्ट पे इंप्लीमेंटेशन फेज में जाओगे तो फिर प्रॉब्लम होगा। तो अभी समय है, शांति से सीखना है। मैं आपको पूरी डिटेल में सब कुछ सिखा रहा हूं, बस थोड़ा टाइम निकालिए और वीडियो सीरीज पूरी देख लीजिए, आप एक्सपर्ट बन जाओगे फॉर श्योर। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि हम जब कोई भी वीडियोस बनाते हैं तो कैसे केयरफुली सभी ऑप्शंस को इंक्लूड करते हैं। जैसे कि अभी हमारी करंट सीरीज चल रही है CloudFront की। अब अगर CloudFront में जब आप डिस्ट्रीब्यूशन बनाने जाओगे तो देखिए ओरिजिन के अंदर ये सभी सेटिंग्स हैं, डिफॉल्ट कैश बिहेवियर के अंदर ये सभी सेटिंग्स हैं, फंक्शन एसोसिएशंस के अंदर ये सब सेटिंग है। ये सभी के वीडियोस हमने ऑलरेडी इस सीरीज में बना लिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो पूरा प्लेलिस्ट देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि एक्सपर्ट बनने की जो प्रोसेस है वो कैसे काम करती है और किस तरह हमने आपको एक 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 पॉइंट्स को समझाया। अब हम आगे जाने वाले हैं तो देखिए हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है it is about web application firewall. अब वेब एप्लीकेशन फायरवॉल के बारे में अभी हम नहीं सीखने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आगे जाके हमारी जब सिक्योरिटी सीरीज आएगी तब हम वेब एप्लीकेशन फायरवॉल को डिटेल में सीखेंगे। अभी मैं ये कहूंगा कि मेरे डिस्ट्रीब्यूशन में मुझे ये वेब एप्लीकेशन फायरवॉल यूज नहीं करना है, ओके? तो डिटेल में आगे सीखेंगे, अभी आधा अधूरा नहीं सीखना है। देन आता है सेटिंग्स। सेटिंग्स में मैंने price class, C name record, SSL certificate का एक पूरा वीडियो बनाया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो आप देख सकते हो। अब बाकी रह जाते में कितने ऑप्शंस हैं हमारे पास। हमारे पास पहला ऑप्शन है सपोर्टेड HTTP Versions, तो आज हम उसके बारे में बात करेंगे और अगर टाइम रहा तो फिर Default Root Object के बारे में भी बात करेंगे। तो टोटल अब हमारे पास सिर्फ चार ऑप्शंस हैं, चारों को हम स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। देखते हैं कितना टाइम वीडियोस के लिए लगता है, उस हिसाब से अगर हो सके तो एक, हो सके तो दो, हो सके तो तीन, और अगर टाइम रहेगा तो और फोर ऑप्शंस को हम कवर कर लेंगे इसी वीडियो में। So let's start.
2024 में Docker सीखना ज़रूरी है, पर क्यों? इन सवाल के जवाब को जानने के लिए ज्वाइन कीजिए हमारा upcoming free webinar, link description में है। Book your seat now. Thank you.
अब सबसे पहला ऑप्शन है सपोर्टेड HTTP versions, राइट। यहाँ पे हमारे पास चेकबॉक्स है, यानी कि अगर आप चाहो तो HTTP 2 and 3 वो दोनों को सिलेक्ट कर सकते हो, अगर ना चाहो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर क्या है पहले समझ लेते हैं। When configuring a CloudFront distribution, you have option to specify which version of HTTP protocol you want to support. अब देखिए, अगर मैंने यहाँ से एक भी वर्जन नहीं लिया तो क्या होगा? HTTP version 1.0 and HTTP 1.1 are supported by default. तो यहाँ पे क्या है ना, ये एडिशनल फंक्शनैलिटी है, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन बनाया है तो वेबसाइट तो ओपन करेगा, और ओपन करेगा तो HTTP request तो सेंड करेगा। तो 1.0 एंड 1.1 ऑप्शन अवेलेबल है बाय डिफॉल्ट। अगर आपको एडिशनल फैसिलिटी में HTTP 2 और 3 चाहिए तो आप ऐड कर सकते हो। The options typically include HTTP 2 and HTTP 3, both of which offer significant performance and security benefits over older HTTP 1 protocol. तो सिलेक्ट करना हमारे लिए अच्छा है। CloudFront will automatically use the best version supported by the viewers, browser और client. Okay, तो कौन वेबसाइट ओपन कर रहा है आपके ब्राउजर की, यानी कि जो वेबसाइट ओपन कर रहा है उसकी ब्राउजर की कैपेसिटी के अनुरूप उनको HTTP का वर्जन सर्व किया जाएगा। जैसे अगर मैं यहाँ पे HTTP 2 टिक मार्क लगाता हूँ तो देखेंगे कि भाई जो ओपन कर रहा है उसका ब्राउजर कौन सा है, HTTP 2 सपोर्ट करता है तो HTTP 2 दे देगा, अगर नहीं कर रहा है तो फिर HTTP 1.0 या 1.1 दे देगा, जिस तरह से आपके ब्राउजर की कंपेटिबिलिटी है उस हिसाब से, राइट। अब HTTP 2, HTTP 2 is an upgrade over HTTP 1.1 and it is widely supported by the modern browser. तो अभी जब हम यूज करते हैं क्रोम या सफारी, ये सब HTTP 2 सपोर्ट करते हैं, तो इसमें सिलेक्ट करने में कोई प्रॉब्लम है नहीं और बाय डिफॉल्ट ये ऑप्शन सिलेक्ट करके ही आता है। It improves the speed and efficiency by enabling multiplexing and header compression. तो इसे स्पीड और, अ, सिक्योरिटी भी बेस्ट बेटर हो जाती है। और अगर किसी के पास सपोज HTTP 2 नहीं है, पुराना वाला वर्जन है, तो भी हमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उनको वो फिर HTTP 1 पे वेबसाइट दे देगा। तो ऐसा नहीं है कि भाई आपको मॉडर्न ब्राउजर ही चाहिए, क्योंकि इसमें तो ये है कि जब ओपन करेगा उसके ब्राउजर की कंपेटिबिलिटी के हिसाब से उसको ये वर्जन प्रोवाइड कर दिया जाएगा। Then we have HTTP version 3. Takes this Improvement further by using QUIC and UDP, offering even lower latency and improve the performance, especially on the unstable network. अगर अनस्टेबल नेटवर्क है, नेटवर्क की स्पीड अच्छी नहीं है, तो भी H T T P three perform better करता है। वैसे तो इसमें कोई भी ऑप्शन ले लो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, क्योंकि एट दी एंड कौन सा वर्जन कस्टमर को सर्व किया जाएगा वो तो उसकी कंपेटिबिलिटी के ऊपर है, राइट। तो ये तो बहुत ईजी प्रोसेस था। अब नेक्स्ट, Default Root Object. देखिए कई बार क्या होता है ना, हम जब कोई चीज़ थियोरेटिकल समझते हैं तो हमें समझने में दिक्कत होती है, पर प्रैक्टिकली अगर कोई चीज़ समझ लेंगे तो समझ में आ जाएगा बहुत ही ईजीली। ऐसा ही एक ऑप्शन है हमारे पास, Default Root Object. मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक CloudFront डिस्ट्रीब्यूशन बना के रखा है। देखो क्यों, क्योंकि मैं प्रैक्टिकली आपको पहले इस प्रोसेस को समझाऊंगा कि भाई एक्चुअली ये Default Root Object यहाँ पे जो ऑप्शन हमें मिला है, जब हम कोई CloudFront डिस्ट्रीब्यूशन बनाते हैं तब जो हमें मिलता है वो कैसे काम करता है। पहले प्रैक्टिकली देख लो, उसके बाद थियोरेटिकली देख लेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा, राइट। सो लेट्स स्टार्ट। अब देखो मैंने यहाँ पे एक डिस्ट्रीब्यूशन बनाया है। अब इस पर्टिकुलर डिस्ट्रीब्यूशन में मैंने क्या किया है, sorry sorry to interrupt you, I know that video बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पर अगर आप ये 100 डेज चैलेंज के सभी वीडियोस पूरे देखना चाहते हो तो हम आपको दो ऑप्शंस दे रहे हैं। ऑप्शन नंबर वन, हमारी वेबसाइट www.cloudfolkshub पे जाइए, वहां पे आपको एक 100 डेज यूट्यूब चैलेंज कोर्स मिलेगा, उसको सब्सक्राइब करिए। हमारा प्राइस बहुत ही कम है, जस्ट 499 रुपीस। ये जो भी वीडियोस हम यहाँ पे यूट्यूब पे डालते हैं वही फुल वीडियो आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में मिलेगा। 240 वीडियोस टोटल मिलेंगे। दूसरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो हम आपको यूट्यूब के थ्रू देंगे। Now you can join our YouTube elite membership program as well. ये मेंबर बनने के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल CloudFolks Hindi पे जाइए, वहां पे एग्जैक्टली सब्सक्राइबर बटन के बाजू में आपको एक ज्वाइन बटन मिलेगा, वहां पे ज्वाइन करिए। आपको मंथली सिर्फ और सिर्फ 89 रुपीस पे करना है और ये सभी वीडियोस आपको फुल तो वहां पे मिलेंगे ही अप टू 240, और कई सारे कोर्सेज जो हम फ्यूचर में डालने वाले हैं वो सब आपको मिलेंगे सिर्फ 89 rupees per month. I hope you will join this. Thank you very much. Goodbye.